Hello friend, welcome to CAD CAM research centre. आज हम यहाँ पे कुछ पार्ट बना के यहाँ पे SolidWorks पे PRACTICE करेंगे कि कुछ पार्ट हम SolidWorks पे कैसे बनाते हैं, वो चीज़ें हम यहाँ पे करेंगे। तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे यहाँ पे SolidWorks पे हम ड्राइंग को यहाँ पे सॉलिड में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। जो लोग हमारे चैनल पे नए बने हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर लें। इससे क्या होगा, आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्केच पे जाते हैं। स्केच पे ही गए और हमने क्या किया, यहाँ पे हमने ये फ्रंट प्लेन चूज किया। अब हम क्या करते हैं, एक रेक्टेंगल बना लेते हैं, या आप डायरेक्ट लाइन से भी ये उपयोग कर सकते हैं, लाइन कमांड का उपयोग करके बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हम लाइन से ही स्टार्ट करेंगे ताकि सभी लोग यहाँ पे सीख सकें। लाइन कमांड का वीडियो हमने डाल दिया है यूट्यूब पे, पहला वीडियो हमारा वही था, पूरा डिटेल में वो वीडियो था, तो जाके उसको देखिए। उसके बाद ही जो ये वीडियो है इसको देखिएगा, तो उससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि लाइन कमांड को इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो यहाँ पे हमने ये हॉरिजॉन्टल लाइन लिया एक, और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हाइट लिया और टिल्ट करके यहाँ पे हमने क्या किया, ये लिया और इस पॉइंट को ट्रैक किया। ट्रैकिंग भी है यहाँ पे, तो इस पॉइंट को ट्रैक करके और ये पॉइंट एंड पॉइंट में डाल दिया यहाँ पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे डायमेंशनिंग कर देते हैं। यहाँ पे डायमेंशनिंग आपको सीखना है। यहाँ पे देखो डायमेंशनिंग कितने टाइप की होती है, इसका मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। स्मार्ट डायमेंशनिंग, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, यहाँ पे base line, chain line, symmetric linear, ordinate, horizontal, vertical और पाथ लेंथ यहाँ पे डायमेंशनिंग होती है। तो हम हमेशा स्मार्ट डायमेंशनिंग को चूज करते हैं, इसमें सारी की सारी चीजें यहाँ आ जाती हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बेस को दे देते हैं हम कितना, हंड्रेड दे देते हैं यहाँ पे, हंड्रेड ओके दे दिए। और ये जो हाइट है इसको दे देते हैं ट्वेंटी, टू जीरो ट्वेंटी, और इसको दे देते हैं हम ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव, ये ओके हो गया। और इसको दे देते हैं फिफ्टी, फाइव जीरो फिफ्टी, ठीक है, ओके। अभी हमारा जो स्केच है वो क्या हो गया है, फुली डिफाइन हो गया है। क्या हो गया है यहाँ पे, फुली डिफाइन हो गया है। एंगल भी देने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ट्वेंटी है और ये फिफ्टी है, तो ये यहां से यहां तक थर्टी अपने आप कैलकुलेट कर लेगा और एंगल भी निकाल लेगा। और ये ट्वेंटी है तो यहां से हंड्रेड माइनस ट्वेंटी करके ये लेंथ निकाल लेगा, एंगल अपने आप निकाल लेगा। तो हमारा जो स्केच है ये क्या है, यहाँ पे फुली डिफाइन है। एग्जिट करते हैं स्केच से, हम क्या करते हैं, स्पेस दबा के आइसोमेट्रिक व्यू में जाते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करते हैं, फीचर में जाके एक्सट्रूडेड वॉश करते हैं यहाँ पे। तो हम दोनों मिड प्लेन से ले लेते हैं, हम दे देते हैं जो यहाँ पे थिकनेस है इसकी फिफ्टी दे देते हैं, फाइव जीरो ओके फिफ्टी दे दिए।
और ओके कर देते हैं। इसमें आप अगर मटेरियल अप्लाई करना चाहते हो मटेरियल अप्लाई कर सकते हैं, या फिर कलर अप्लाई करना चाहें तो कलर अप्लाई कर सकते हैं। हम कलर अप्लाई कर देते हैं यहाँ पे इस पे। ये देखो हमारा कलर अप्लाई हो गया है। ये रियल व्यू, रियल व्यू को ऑफ कर देते हैं तो कुछ इस तरीके का दिखेगा। अगर आपके कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड है तो रियल व्यू थोड़ा सा ऑन कर लीजिएगा, थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। ये हमारा हुआ पहला पार्ट। अभी और बनाएंगे यहाँ पे, फाइल में गए, न्यू में गए, दूसरा पार्ट हम बनाएंगे। हमारे पास पार्ट की कमी नहीं है, बस आपको प्रैक्टिस करना है। यहाँ पे हम दोनों तरीके से बना सकते हैं। और ये देखो, उसको रेक्टेंगल लेके भी बना सकते थे, बट जो इजी वे है उसको मैं बताऊंगा यहाँ पे, ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। यहाँ पे ले लेते हैं आपकी, यहाँ पे फ्रंट प्लेन, सॉरी यहाँ पे अगर टॉप प्लेन सेलेक्ट हो गया तो यहाँ पे फ्रंट करिए, यहाँ पे स्केच करिए, यहाँ पे फ्रंट करिए, यहाँ पे स्केच करिए। ये आ गया, दो बार में आएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब हमको क्या बनाना है, ट्रायंगुलर शेप यहाँ पे, तो लाइन लेते हैं, ओके को नो प्रॉब्लम। ये लिए लाइन, ये हमारा हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकल और ये, ये हमारा ट्रायंगल हो गया। इसका डायमेंशनिंग कर देते हैं हम सत्तर चालीस, ये चालीस हो गया हमारा और ये सत्तर। ओके, अब कोई डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, फुली डिफाइंड आ गया है यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, एग्जिट कर देंगे और आइसोमेट्रिक व्यू में चले जाएंगे, स्पेस दबा के आइसोमेट्रिक व्यू में। फीचर में गए, एक्सट्रूडेड बॉस, यहाँ पे कितना फोर्टी कर देते हैं, फोर्टी, ये हमारा फोर्टी हो गया, ये हो गया, ये हमारा ऑब्जेक्ट बन गया। तो कुछ इस तरीके से ऑब्जेक्ट हम बना लेते हैं। तो पार्ट बनाना आप धीरे धीरे ऐसे सीख जाएंगे। इसको कलर कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे ये कलर दे देते हैं, ये हो गया हमारा कलर। रियल व्यू को ऑफ कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो कुछ अच्छा दिखेगा, आपके आंख में नहीं लगेगा और अच्छा भी दिखेगा। यहाँ पे ये हमारा पार्ट बन गया है। और इसके बाद एक और पार्ट हम बना लेते हैं। जितना ज्यादा आप SolidWorks में प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपका हाथ सेट होता जाएगा। कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करते रहो। Front plane, front plane select हुआ, लाइन, अभी हम सिर्फ लाइन का कमाल दिखा रहे हैं, प्रैक्टिस कैसे कर रहे हैं। ये, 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 और ये। ठीक है, एग्जिट किए। एग्जिट करने के बाद isometric isometric feature extrude extrude 50 M M, चालीस एम एम, कुछ भी कर लो आप, जो मर्जी आपकी। इसमें डायमेंशनिंग नहीं दिए थे, ये गलती किए थे, बट आपको हमेशा डायमेंशनिंग करनी है। फीचर में गए, ये ले लेते हैं, okay that's fine. Real graphic को ऑफ कर देते हैं, ऑफ में ज़्यादा अच्छा दिखता है यहाँ पे। तो रियल ग्राफिक को ऑफ कर दिए तो कुछ इस तरीके से आपका प्रोडक्ट जो है आपको यहाँ पे बनके रेडी हो चुका है। और भी एक आध प्रोडक्ट की यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेते हैं, जो पार्ट है हमारा उसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। प्रैक्टिस मेक अ मैन परफेक्ट। अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपका काम बनता रहेगा। आप कुछ और टफ करते हैं, ये horizontal, okay okay that's fine. Dimensioning कर देते हैं, थिकनेस 10, ओके 10 ये भी है, दे दो, ओके कोई दिक्कत नहीं है। ये 80 और ये 100, 120 कर दो, fully define, okay that's fine. और इसको एक्सट्रूड कर दो, फीचर में जाके एक्सट्रूड, कितना 90, ओके। ये 120 कर दो, 120, ये 150 कर दो, 150, ये 200 कर दो, 200, ये 350 कर दो, 350 कर दो, ये 450 कर दो, कोई दिक्कत नहीं, जैसा आपको लगे वैसा आप कर दो। इसको कलर दे दे तो सुंदर लगने लगेगा, ठीक है, okay that's fine. Real graphic, real graphic को ऑफ कर देंगे तो अच्छा कलर दिखेगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से हम प्रोडक्ट बना लेंगे। एक और प्रैक्टिस कर देते हैं, लास्ट ये है यहाँ पे आज की सेशन का जो लास्ट है, इसके बाद भी है। एक्चुअली जो SolidWorks की यहाँ पे बुक दिया है उसी से हम प्रैक्टिस करा रहे हैं ताकि आपको आसानी से चीजें पता चल जाएं। बहुत इजी वे में दिया है। हम यहाँ पे होम लेते हैं, सॉरी एक नई फाइल ओपन करते हैं, स्केच में जाते हैं, फ्रंट प्लेन लेते हैं, लाइन लेते हैं। सबसे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन ये लिए, थोड़ा ऊपर गए, टिल्ट करें, हॉरिजॉन्टल, ये और ये। Okay that's fine, it's okay, it's looking good. Exit किए और फीचर में जगह एक्सट्रूड किए 10 एम एम या 25 M M. Okay, sorry, what is the problem between them. एक मिनट, स्केच में गए, आप प्रॉब्लम समझ में आएगी। जब प्रॉब्लम आएगी तभी तो मजा आएगा। ये क्या है, ये बाहर खड़ा हुआ है, तो इसको खींच के हम क्या कर देते हैं, ओरिजिन से ज्वाइंट कर देते हैं। ये देखो कुछ इस तरीके से एग्जिट मारे यहाँ पे, और ये स्केच सेलेक्ट किए, एक्सट्रूड किए 25 एम एम, ओके, ये 10 एम एम, ओके, ये हुआ। ये देख सकते हो, थोड़ा सा इसको कलर दे दो जैसा आप देना चाहो। ये दे दिया कलर एकदम जैसा बुक में दिया है SolidWorks के, वैसे ही मैं कलर यहाँ पे दे दिया हूँ। आइसोमेट्रिक व्यू में कुछ ऐसा दिखेगा। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे नए बने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा, आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।